नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत इकाई दो में हम रीति काल के बारे में पढ़ रहे थे और रीति काल में हमने रीति मुक्त कवियों को शुरू कर दिया था, जिसमें हमने घनानंद और आलम को पहले वाले लेक्चर में discuss कर लिया था नाइन्थ पार्ट में। अगर आपने अभी तक वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो आप इकाई दो के नाम से हमारी प्लेलिस्ट जो बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने रीतिकाल से संबंधित जो पहले के नौ लेक्चर हैं वो तैयार कर लिए हैं और अच्छे तरीके से हमने वहाँ पर discuss कर लिया है कि कौन-कौन से रीतिकाल के प्रमुख कवि हैं और उनकी कौन-कौन सी प्रमुख रचनाएं हैं। तो इसके अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे, देखिए इसका जो दसवां पार्ट है Ritimukt kavi बोधा, ठाकुर और द्विजदेव के बारे में, कि इनके संबंध में विद्वान क्या कहते हैं, इनकी प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं और इनके संबंध में जो अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं रीतिमुक्त कवि और जो बोधा हुए हैं उनके बारे में। तो देखिए बोधा, इनका जो अन्य नाम है देखिए बुद्धिसेन, ठीक है, और बुद्धिसेन के नाम से भी इनको जाना जाता था। इनका जो मूल नाम है वो बुद्धिसेन ही है और इनका जन्म अगर हम देखें तो ये सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी इनका जन्म माना जाता है। ये राजापुर जिला बांदा के रहने वाले सरयूपारी ब्राह्मण थे। तो देखिए ये चीज़ कई बार इस तरीके से पूछी जाती है कि आपको तीन चार कवि दे दिए जाते हैं एक साइड और दूसरी तरफ उनका जो स्थान है वो दिया जाता है, फिर आपको मिलान करने को कहा जाता है। तो इस तरीके से आपको थोड़ी-थोड़ी चीज़ें इनकी पता होनी बहुत ज़रूरी है। तो ये कहाँ के थे? राजापुर जिला बांदा के रहने वाले थे और ये सरयूपारी ब्राह्मण थे, बुद्धिसेन या बोधा, ठीक है। मूल नाम बुद्धिसेन था और पन्ना नरेश खेत सिंह इन्हें प्यार से बोधा कहने लगे और वही इनका नाम प्रसिद्ध हो गया। तो देखिए किस व्यक्ति ने इनको ये नाम दिया है बोधा, ये दिया है जो पन्ना नरेश खेत सिंह थे, ठीक है, उन्होंने ये नाम दिया इनको। वो प्यार से कहते थे इन्हें बोधा और कालांतर में यही नाम इनका प्रसिद्ध हो गया और तब से ही इनको बोधा के नाम से जाना जाने लगा, ठीक है। तो ये थी बोधा के बारे में थोड़ी सी संक्षिप्त जानकारी कि इनका नाम बुद्धिसेन से बोधा कैसे पड़ा और ये कहाँ के थे, जिला बांदा राजपुर के रहने वाले थे, ठीक है। अगर हम इनकी कविता काल की बात करें तो देखिए इनका जो कविता काल है ये 1830 से 1860 संवत तक माना जाता है। तो देखिए ये था संवत से, ठीक है, 1830 से 1860 संवत तक माना जाता है इनका कविता काल। आगे है देखिए कि पन्ना दरबार की जो सुभान नाम की वैश्या थी उससे ये प्रेम करते थे। तो देखिए पहले सुजान थी घनानंद की, तो सुभान किसकी है, ये है बोधा की प्रेमिका और ये वैश्या थी ठीक वैसी जैसी सुजान थी, ठीक है। इनकी इन्हीं के विरह में इन्होंने विरह वारिश नामक रचना रची थी। तो देखिए जो विरह वारिश इन्होंने क्यों लिखी थी, क्योंकि कहा यह जाता है कि जो बोधा थे ये एक बड़े रसिक जीव थे, है ना, और कहते हैं कि पन्ना के दरबार में ये जो सुभान थी एक उस वैश्या से प्रेम करते थे और जिस प्रकार जिस पर इनको प्रेम हो गया था उस वैश्या से, ठीक है।
और इससे जो राजा थे वो रुष्ट होकर क्या किया उन्होंने कि उन्हें छः महीने के लिए देश से निकाल निकाला दे दिया, उन्हें एक तरीके से दंडित कर दिया कि एक वैश्या से ये प्रेम करने लग गए थे। और सुभान के वियोग में छः महीने इन्होंने बड़े कष्ट में बिताए ऐसा माना जाता है। और इसी बीच इन्होंने विरह बारिश नामक जो है पुस्तक लिख कर तैयार की, ठीक है। और छः महीने बाद जब ये फिर दरबार में लौट कर आए तब अपने जो विरह बारिश है उसके कुछ एक इन्होंने जो कवित थे वो महाराजा को सुनाए और जिससे महाराज प्रसन्न होकर उनसे कुछ मांगने को कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि सुभान अल्लाह, तो महाराज ने प्रसन्न होकर सुभान को उन्हें दे दिया और इनकी मुराद पूरी हो गई। तो ये इतना ज़्यादा प्रेम करते थे सुभान से, ठीक है, कि छः महीने उनसे दूर रहे और उनसे दूर रहने के लिए उन्होंने क्या कर दिया, अपनी एक पूरा का पूरा ग्रंथ लिख डाला विरह वारिश के नाम से। तो ये इनकी बहुत बड़ी और प्रसिद्ध रचना मानी जाती है। तो देखिए दो चीज़ें हैं, विरह वारिश लिखी है बोधा ने और विरह लीला की अगर बात करें तो विरह लीला लिखी थी घनानंद ने। तो ये सेम सेम और सिमिलर जो इनकी रचनाएं हैं इसमें कंफ्यूज नहीं होना है और इस तरीके की ही रचनाएं परीक्षा में पूछी जाती हैं। तो घनानंद की अगर बात करेंगे तो उनकी जो प्रमुख रचना है देखिए वो है विरह लीला। अगर बोधा की आएगी तो वो होगी विरह वारिश, ठीक है। तो दो चीज़ें हैं देखिए, इनको याद रखना है। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं बोधा के बारे में और चीज़ें, उनका काव्य। तो इनकी दो ही रचनाएं उपलब्ध मानी जाती हैं। देखिए कौन कौन सी हैं। एक तो है आपकी विरह बारिश, जिसके बारे में हमने अभी बात भी कर ली कि किस किस चीज़ को लेकर इन्होंने इसको लिखा है। और इसके बारे में कुछ और चीज़ें हैं देखिए, जैसे आलमकृत जो माधवानल काम कंदला है, माना ये जाता है कि इसी से प्रेरित होकर इन्होंने विरह बारिश की रचना रची थी, ठीक है। माधवानल कामकंदला की प्रेम कथा पर रचित प्रबंध काव्य है आपका विरह बारिश, और यह मूलतः भारतीय प्रेमाख्यानक काव्य की परंपरा के अंतर्गत आता है। तो मूलतः किसके अंतर्गत आता है ये? प्रेमाख्यानक काव्य की परंपरा के अंतर्गत। इसमें माधवानल और कामकंदला की प्राचीन लोक कथा के साथ परोक्ष रूप से कवि ने स्वयं अपनी जीवन गाथा सुनाने की चेष्टा की है। तो देखिए कामकंदला और माधवानल की प्राचीन लोक कथा के साथ साथ उन्होंने क्या किया है कि परोक्ष रूप से उन्होंने स्वयं अपनी जीवन गाथा सुनाने की चेष्टा इसमें की है। तो हमने पहले भी बात कर लिया कि सुभान से दूर रहकर उनके विरह में उनको ज़्यादा कष्ट झेलना पड़ा और इसी की चीज़ को उन्होंने सुनाया है एक तरीके से गाथामयी तरीके से, ठीक है। तो ये थी विरह बारिश रचना किसकी, बोधा की, ठीक है। अब है देखिए इनकी जो दूसरी महत्वपूर्ण रचना इश्कनामा। तो देखिए सिमिलर मैंने पहले भी कहा घनानंद की थी इश्क लता और इनकी है इश्कनामा, ठीक है। तो इश्कनामा इसका दूसरा नाम है, देखिए क्या है, बिरही सुभान दंपति विलास। तो हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि किस रचना का नाम बिरही सुभान दंपति विलास है, तो यह है इश्कनामा। ठीक है, यह प्रेम पर आधारित मुक्तक संग्रह है। तो देखिए प्रेम पर आधारित क्या है, ये मुक्तक संग्रह है और इसमें कवित्त, सवैया, दोहा, बरवे आदि अनेक छंदों का प्रयोग किया गया है। तो ये दो रचनाएं हैं जो बोधा की थी, महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं। और इसके अलावा देखिए दोनों क्या हैं, एक दूसरे से सिमिलर हैं घनानंद की रचनाओं से, तो यहाँ पर कंफ्यूजन नहीं रखना है। इश्कनामा बोधा की होगी और इश्कलता घनानंद की होगी। विरह लीला घनानंद की है और विरह बारिश किसकी है, ये आपकी बोधा की है। क्लियर है? तो दो ही रचनाएं हैं इनकी। इसके अलावा देखिए जो चौथे रीति मुक्त कवि हुए हैं वो हैं ठाकुर। हालांकि दो हमने पहले पढ़ लिए थे पीछे वाले लेक्चर में, आलम और घनानंद, और तीसरे हमने बोधा के बारे में कंप्लीट कर लिया था। अब जो चौथे महत्वपूर्ण और प्रमुख कवि हैं देखिए वो हैं ठाकुर। तो इनका जन्म माना जाता है 1766 से 1833 में इनकी मृत्यु मानी जाती है। ठीक है, 1766 में जन्म और मृत्यु 1833 में। शुक्ल के अनुसार ठाकुर कितने हैं, तीन माने जाते हैं। एक हैं असनी वाले प्राचीन ठाकुर, दूसरे हैं असनी वाले दूसरे ठाकुर और तीसरे हैं ठाकुर बुंदेलखंडी। तो इनमें से जो सबसे महत्वपूर्ण या फिर जिनका जिक्र रीति मुक्त काव्यधारा के अंतर्गत होता है देखिए वो है ठाकुर बुंदेलखंडी। और यह प्रमाणित हो चुका है अब कि ये जो दो ठाकुर हैं ये नहीं हैं या विधि इनको नहीं माना जाता है कि ये आपके रीतिमुक्त कवि हैं। ठीक है, तो रीतिमुक्त काव्यधारा से संबंध जो ठाकुर का है वो है ठाकुर बुंदेलखंडी। और इनका जो मूल नाम था देखिए वो क्या था, लाला ठाकुर दास था। तो लाला ठाकुर दास था ठाकुर बुंदेलखंडी का पूरा नाम। ठीक है, तो इस, इसके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए ठाकुर की भी कितनी रचनाएं हैं, महज दो ही रचनाएं मिलती हैं। एक है ठाकुर ठसक और दूसरी है ठाकुर शतक। तो ये दो रचनाएं किसकी हैं, ठाकुर की हैं। इन दोनों में इन्होंने प्रेमानुभूति का स्वच्छंद चित्रण किया है। तो देखिए अगर हम ठाकुर ठसक की बात करें जो इनकी पहली रचना है, इसमें इन्होंने प्रेमानुभूति का स्वच्छंद चित्रण किया है। और दूसरी जो ठाकुर शतक है देखिए इसमें इन्होंने प्रेम का स्वच्छंद चित्रण किया है। तो एक में है प्रेम, प्रेमानुभूति का, दूसरे में है प्रेम का स्वच्छंद चित्रण। तो दो रचनाएं हैं, दोनों ही रचनाओं में प्रेम का चित्रण इसमें देखने को मिलता है। ठीक है, अगर हम बात करें इनके आश्रयदाता की तो जैतपुर नरेश केसरी सिंह और उनके पुत्र जो पारीछत, तो यहाँ पर पारीछत है, कई जगह इसका नाम परीक्षित भी दिया जाता है। तो इन दो राजाओं के आश्रय में ये रहे हैं। जैतपुर के जो नरेश केसरी सिंह थे और उनके बाद जब उत्तराधिकारी उनके पुत्र आगे हुए, पुत्र जो पारीक्षित थे या परीक्षित थे, इनके आश्रय में ये रहे हैं। और माना यह जाता है कि ये जो हिम्मत बहादुर राजा हैं देखिए, जिसको अनूपगिरी भी जिनका नाम है, वहीं उनके राज्य में भी ये बीच-बीच में जाते रहते थे। ठीक है, तो हो सकता है इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाए। और यहाँ से एक प्रश्न इस तरीके से पूछा था, देखिए कि कुछ एक पंक्ति कही गई थी परीक्षा में कि सेवक सिपाही हम उन राजपूतन के, दान बुद्धि जुरीबे मैं नेकू जैन मुर्के। तो ये वाली पंक्ति इन्होंने हिम्मत बहादुर को ही कही थी जब वो षड्यंत्र रच रहे थे किसके प्रति, परीक्षित के प्रति। ठीक है, तो वहाँ पर इन्होंने क्या किया, परीक्षित को वहाँ जाने से इनकार कर दिया इन्होंने और खुद ये दरबार में चले गए हिम्मत बहादुर के सामने। ठीक है, तो हिम्मत बहादुर को जब वो कुछ भरा भला बुरा कह रहे थे किसके लिए, ठाकुर के लिए, तो उन्होंने मयान से तलवार निकाल के क्या कर दिया था, ये पंक्तियाँ उन्हें कही थी। तो इस प्रकार ये कहा जाता है कि जो ठाकुर थे वह न सिर्फ कविता करते थे बल्कि अच्छे योद्धा भी माने जाते हैं, साहसी पुरुष भी माना जाता है इनको। और माना ये जाता है, देखिए पद्माकर से इनकी नोकझोंक होती रहती थी। तो देखिए जो पद्माकर थे, पद्माकर के बारे में आपने देखा होगा कि इनकी जो पद्माकर भट्ट है, जगत विनोद है और हिम्मत बहादुर विरुदावली जो इनकी प्रमुख रचना है जिसके बारे में हम पहले discuss कर चुके हैं। तो इसमें इन्होंने हिम्मत बहादुर की प्रशंसा की है। तो स्वाभाविक है कि जब ये हिम्मत बहादुर के राज्य में जाते होंगे तो वहाँ पर एक कवि दूसरे कवि के साथ थोड़ी बहुत नोक-झोंक तो होती ही रहती है। ठीक है, तो एक बार क्या कहते हैं कि पद्माकर ने कहा कि ठाकुर कविता तो अच्छी करते हैं पर पद कुछ हल्के पड़ते हैं। ठीक है, ये बात किसने कही, ये पद्माकर ने ठाकुर के लिए कही। तो इसके जवाब में देखिए ठाकुर क्या कहते हैं कि वो तभी बोले, तभी तो हमारी कविता उड़ी उड़ी फिरती है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि तभी तो हमारी कविता उड़ी उड़ी फिरती है, यह पंक्तियां किसके लिए उसने कही हैं, आपके ठाकुर ने कही हैं। तो ये पद्माकर के लिए कही हैं। तो देखिए पद्माकर हिम्मत बहादुर के आश्रय में रहे थे, लेकिन जो आपके ठाकुर हैं ये किसके हैं, ये जैतपुर नरेश केसरी सिंह और परीक्षित के आश्रय में रहे हैं। और इसी के चलते ये जहाँ आपके जो हिम्मत बहादुर के पास भी जाते रहते थे बीच में, और वहीं पर इनकी नोकझोंक होती थी पद्माकर से। ठीक है, तो ये थे ठाकुर के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। अब हम देख लेते हैं इसके बाद कि जो ठाकुर से संबंधित महत्वपूर्ण और चीज़ें हैं वो क्या हैं। तो देखिए ठाकुर के बारे में जो प्रसिद्ध है कि ये सामंत जो हिम्मत बहादुर थे उनके अपमान करने पर उन्होंने उनकी सभा में ही मयान से तलवार निकाली थी और यह कवित पढ़ा था। तो देखिए ये मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि ठाकुर के बारे में कहा ही जाता है कि जब जो सामंत थे हिम्मत बहादुर, देखिए सामंत हमने पहले ही लेक्चर में पढ़ा था कि जो सामंती व्यवस्था थी उसका जिक्र कहाँ पर होता है, आपका रीतिकाल में होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो हिम्मत बहादुर थे उसने जो अपमान किया था उनका, तो उन्होंने उनकी सभा में ही म्यान से तलवार निकाली थी और यह कवित पढ़ा था और ये ugc net की परीक्षा में पूछा गया था। सेवक सिपाही हम उन राजपूतन के, दान बुद्धि जुरीबे में नेकू जे न मुरके। ठीक है, तो ये ठाकुर का कहना था कि कविता की बात बहुत बड़ी होती है, लोग सभी के बीच कविता ऐसी गिराते हैं मानो ढेला। तो आपने ये वाली पंक्ति भी देखी होगी कि बहुत बार परीक्षा में ये इसको पूछा गया है कि ढेल सो बनायो आए मेलत सभा के बीच लोगन। ठीक है, तो ये वाली पंक्ति इन्होंने क्यों कही है? देखिए, ये मान, इनका ये मानना मानना था कि कविता की बात जो होती है वो बहुत छोटी बात नहीं होती, बहुत बड़ी बात होती है। कविता करना अपने आप में क्या है, बड़ी बात है। लोग सभी के बीच कविता ऐसी गिराते हैं मानो जैसे कोई ढेला हो। लोगों ने कविता करना खेल समझ रखा है। तो ये बोलते हैं कि लोगों ने कविता को एक तरीके से खेल समझ के रखा है, वो इतनी आसान चीज़ नहीं है, ढेला मात्र नहीं है। तो इसीलिए इन्होंने ये बात कही थी, ढेल सो बनायो आए मेलत सभा के बीच लोगन कवित की नौ खेल करी जानियो है। तो ये देखिए, ये दो चीज़ें या दो महत्वपूर्ण जो प्रसंग हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं ठाकुर के संबंध में। हो सकता है इनको परीक्षा में पूछा जाए और ये आपको याद होना बहुत ज़रूरी है। तो ये थी दो महत्वपूर्ण चीज़ें ठाकुर के संबंध में। अब हम देख लेते हैं कि ठाकुर के संबंध में जो अन्य विद्वान हैं वो क्या मानते हैं या जो आलोचक हैं वो क्या कहते हैं। सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं, देखिए वो क्या कहते हैं। ये कहते हैं कि ठाकुर बहुत ही सच्ची उमंग के कवि थे, इनमें कृत्रिमता का लेश नहीं है। तो देखिए जो बनावटीपन है, ये मानते हैं कि इनमें बनावटीपन बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही सच्चे और उमंगी कवि इनको माना जाता है शुक्ल के अनुसार। न तो कहीं व्यर्थ का इनमें शब्दाडंबर है, न कल्पना की झूठी उड़ान और न अनुभूति के विरुद्ध भावों का उत्कर्ष। ठीक है, तो अनुभूति के विरुद्ध भी ये नहीं गए हैं। जो चीज़ इन्होंने जैसे अनुभूत की या जैसे जिस चीज़ को इन्होंने फील किया वैसे ही अपने काव्य में इन्होंने रख दिया। तो इसीलिए इनको कहा जाता है सच्ची उमंग और कृत्रिमता का लेश भी नहीं था इनमें। ठीक है, तो ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ठाकुर के संबंध में। आगे देखिए शुक्ल क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि ठाकुर प्रधानता प्रेम निरूपक होने पर भी लोक व्यवहार की अनेकांगदर्शी कवि थे। देखिए ठाकुर क्या थे, प्रधानता जो इनकी प्रेम निरूपक होने पर भी लोक व्यवहार के अनेकांगदर्शी कवि थे। आगे देखिए बच्चन सिंह कहते हैं कि वे कलम नहीं मांझते थे, तलवार भी मांझते थे। तो ये बात इन्होंने इसीलिए कही थी जब उन्होंने हिम्मत बहादुर के सामने तलवार निकाल दी थी। ठीक है, तो तभी ये कहते हैं कि वे कलम नहीं मांझते थे, तलवार भी मांझते थे। वे उमंगी और महामौजियों के महाराज थे। देखिए दोनों चीज़ें सेम सेम है। ऊपर शुक्ल कहते हैं कि उमंग के कवि थे, सच्ची उमंग के। ये कहते हैं कि ये वे उमंगी और महामौजियों के महाराज थे, ये मानते हैं बच्चन सिंह। इस समूचे काल में या आप जब से लेकर के ठाकुर रहे हैं उस पूरे समय में ठाकुर जैसा मस्त और जिंदा दिल कवि दूसरा नहीं है। तो देखिए मस्त और जिंदा दिल कवि किसे कहा जाता है, ये है ठाकुर को। ठीक है, ये कौन मानते हैं, बच्चन सिंह मानते हैं कि पूरे काल में ठाकुर जैसा मस्त और जिंदा दिल कवि कोई दूसरा नहीं हुआ है। ठीक है, आगे देखिए, आगे बच्चन सिंह क्या कहते हैं, वे कहते हैं कि भारतेंदु और उनके मंडल में जो जिंदा दिली दिखाई पड़ती है उसकी शुरुआत ठाकुर से होती है। तो देखिए जिंदा दिली की बात दोनों ही इनके जो कथन थे उनमें आई हुई है और ये किसके संदर्भ में कही है, ये ठाकुर के संदर्भ में है। तो देखिए जिंदा दिली की जहां पर बात आएगी सीधा सा ठाकुर का संबंध है और बच्चन सिंह इसको मानते हैं। ठीक है, आगे विश्वनाथ त्रिपाठी देखिए क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि ठाकुर मध्यकाल के उन दुर्लभ कवियों में से हैं जिनकी प्रेम की अनुभूति आधुनिक है। तो ये मानते हैं विश्वनाथ त्रिपाठी कि ठाकुर क्या हैं, मध्यकाल के दुर्लभ कवि हैं जिनकी प्रेम की अनुभूति आधुनिक है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए डॉक्टर नगेंद्र, हिंदी साहित्य के इतिहास जो इनकी संपादित पुस्तक है उसमें ये कहते हैं काव्य में जो कृत्रिमता और सीमितता रहती है ठाकुर का काव्य उससे मुक्त है। तो इसीलिए तो वो रीति मुक्त है। ठीक है, कुछ जो बनावटीपन भी नहीं है उनमें। ठीक है, कृत्रिमता, कृत्रिमता का मतलब क्या है, बनावटीपन, जो हमने पहले भी बात की। ठीक है, और सीमितता रहती है, ठाकुर का काव्य उससे मुक्त है। तो ये भी नगेंद्र भी सेम सेम ही इनके संबंध में यही चीज़ कह रहे हैं जो शुक्ल मानते हैं। अनुभूति और अभिव्यक्ति दोनों में सहज स्वाभाविक है, मतलब जैसा जिस चीज़ को फील करते हैं वैसा ही उसको एक्सप्रेस भी करते हैं कि ये ऐसी ही है। ठीक है, इसके भाव व्यक्तिगत न होकर भी सार्वजनिक सार्वजनिक हैं, हृदय हृदय में उनका स्पंदन होता है। ठीक है, भाषा भी बोलचाल की चलती और स्वच्छ मानी जाती है। तो ये मानते हैं डॉक्टर नगेंद्र इनके संदर्भ में, इनकी भाषा जो कैसी है वो बोलचाल की चलती और स्वच्छ है, और इनके जो भाव हैं वो व्यक्तिगत होकर भी क्या हैं, सार्वजनिक है, और प्रत्येक हृदय में मानो उनका स्पंदन होता हो, ये एक तरीके से सब लोग उस चीज़ को क्या है महसूस करते हो, ये चीज़ मानते हैं वो ठाकुर के संबंध में। तो ये थे ठाकुर के संबंध में महत्वपूर्ण कथन, उनके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आप सब लोगों को ये जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। और टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने का एक और फ़ायदा भी है आपके लिए कि वहाँ पर हम क्विज़ के ज़रिए जो भी लेक्चर अभी डिलीवर कर रहे हैं यहाँ पर, इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं उनको हम क्विज़ के ज़रिए एक बार फिर से वहाँ पर करते हैं, ताकि जो चीज़ें हमसे यहाँ से छूट जाएं या बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कई बार हम यहाँ पर स्किप कर देते हैं या माइंड में नहीं रहती हैं, तो उन चीज़ों को हम अपने क्विज़ के ज़रिए पूरा कर देते हैं। तो आप चाहें तो टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। चलिए अब हम आखिरी जो कवि हैं देखिए रीति काल के द्विजदेव, उनके बारे में देख लेते हैं कि द्विजदेव कौन थे। इनका जन्म हुआ है 1820 में और मृत्यु हुई अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में द्विजदेव, और ये आखिरी कवि माने जाते हैं। और ये अयोध्या के राजा थे, ठीक है, अयोध्या के महाराज थे। और इनका जो पूरा नाम है देखिए मान सिंह, ठीक है, और मूल नाम क्या है इनका, मान सिंह है। अगर हम इनकी रचनाओं की बात करें तो देखिए दो ही इनकी रचनाएं भी हैं, श्रृंगार लतिका सौरभ और श्रृंगार बत्तीसी, ठीक है। तो देखिए जो इनकी लत, श्रृंगार लतिका सौरभ है तो इसमें क्या है देखिए, इसमें वसंत पर लिखे तैतीस पद्य हैं, ठीक है, वसंत ऋतु पर, ठीक है ना। और आगे जो इनकी श्रृंगार बत्तीसी है तो इसमें प्रकृति एवं श्रृंगार वर्णन है।
श्रृंगार से ही पता चल रहा है। ठीक है, तो दोनों जो इनकी रचनाएं हैं देखिए प्रकृति और श्रृंगार पर ही लिखी गई हैं और इसके चलते ही शुक्ल ने इनके संबंध में कहा है, ऋतु वर्णनों में इनके हृदय का उल्लास उमड़ पड़ता है। तो ऋतु वर्णन में इनके हृदय का उल्लास उमड़ पड़ता है, ये कौन मानते हैं? ये मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ठीक है, आगे देखिए शुक्ल क्या कहते हैं कि ये तो आखिरी कवि हैं ही हैं, किस प्रकार के कवि, जो श्रृंगारी कविता के कवि हैं वो ये आखिरी माने जाते हैं और रीति मुक्त काव्यधारा के भी इनको आखिर आखिरी कवि माना जाता है। तो शुक्ल क्या कहते हैं इस संदर्भ में देखिए, ये कहते हैं कि जिस प्रकार लक्षण ग्रंथ लिखने वाले कवियों में पद्माकर अंतिम प्रसिद्ध कवि हैं। तो देखिए एक चीज यहाँ से क्लियर हो गई कि लक्षण ग्रंथ लिखने वाले अंतिम कवि कौन है, वो है पद्माकर। और उसी प्रकार समूची श्रृंगार परंपरा में इनकी सी सरस और भावमयी फुटकल श्रृंगारी कविता फिर दुर्लभ हो गई। मतलब कि जो श्रृंगार परंपरा थी वो समाप्त किससे मानी जाती है, वो द्विजदेव से समाप्त मानी जाती है। तो ये आखिरी कवि हुए हैं आपके श्रृंगार परंपरा के, और पद्माकर आखिरी कवि हुए हैं लक्षण ग्रंथ लिखने वाले कवियों में। तो ये चीज़ है द्विजदेव के बारे में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण। इसके अलावा इनके संबंध में कोई अधिकतर जानकारी नहीं मिलती है और ये कहा जाता है कि जो द्विजदेव हैं वो आपके आधुनिक कालीन, आधुनिक काल में इनके कुछ एक अवशेष मिलते हैं हमें, एक इस तरीके से माना जाता है। ठीक है, तो आखिरी कवि थे रीति मुक्त काव्यधारा के। I hope आप लोगों को अच्छे से सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। रीतिकाल के संबंध में हमने रीति सिद्ध, रीतिबद्ध और रीति मुक्त तीनों काव्यधाराओं के जो प्रमुख कवि थे उनको अच्छे से discuss कर लिया है। अगर आपको इसमें कुछ एक डाउट्स लग रहे हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ताकि न सिर्फ मेरे तक बल्कि जो भी स्टूडेंट आगे इन लेक्चर्स को देखेगा उसके लिए वो सारी चीज़ें उपयोगी साबित होंगी और सही तरीके से बेहतर जानकारी सब तक पहुंच सके। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।